हेलो डिया फार्मा केंडिडेट वेल्कम टो जीडीसी फार्मा जॉब गुजरात स्थब ओर्डिनेट सर्विस सेलेक्शन बोर्ड की ओर से आई हुई है लेब टेक्निशन एन लेब असिस्टेंट की पोस्ट जहां पर बी फार्मा के केंडिडेट रहने वाले हैं तो चले जानते कि इस प्रकार से आपको अप्लाई करना है क्या कुछ रहने वाली है लाज जेट और क्या कुछ रहेगी एज लिमिट तो देखें यह जो आपका नोटिफिकेशन है और अफिशल नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं पूरी गुजराती लेंगिज में दी गई है यहाँ पर से आप समझ सकते हैं कि यह आपके गुजरात के जो स्टुडेंट है उनके लिए रहने वाल है वेगेंसी साथ ही सभी और दूसरे केंडिटेट हैं वो अप्लाई कर सकते हैं बड़ जेनरल कैटिगरी से आप इतने अप्लाई कर पाएंगे तो यह जो पूरी देख पाएंगे आप जो दी गई है नोटिफिकेशन यह पूरी रहने वाली है किसमें गुजराती लेंगिज में यह दी हम समझने के कोशिस करें थोड़ा सा आप जरूर से एक बार ट्रांसलेट गुगर ट्रांसलेटर में जाकर इसे एक बार चैक भी कर सकते हैं यह पीडिएफ का लिंक डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में दिया गया है कैसे अप्लाई करना है यह भी साथ साथ देखेंगे यहाँ पर दिया गया है लाब टेकनिशन वाला है क्या कुछ बाइयलोजी वहाँ पर भी फार्मा के कैंडिएट है एलिजिबल ठीके इसे आप यह ऑह पर जो वेकेंसी आप देख पाएंगे लाब असिस्टेट यहाँ पर बीफार्मा के कैंडिएट रहने वाल है पूरी आप वेकेंसी की लिस्ट दी गई, इसे आप यहाँ पर से चेक कर सकती हैं, इसके दी बात करें, एज लिमिट क्या कुछ रहने वाली है, कि एज लिमिट की बात करेंगे, तो यहाँ पर आप नोट डाउन कर लेजिए, 18-35 तक के कैंडिडेट रहने वाले हैं, इलिजि उनके लिए 500, एंड जो कैडिगेरी हैं, उनके लिए STAC वगेरा के लिए 400 रहने वाली एप्लिकेशन है, फिस ठीक है, तो इसको आप जरूर से एक बार ध्यान देंगे, एज की भी कोई दिक्कत नहीं है, एज रिलेक्शेशन अच्छा प्रोवाइड किया गया है यहाँ प पर देखेंगे प्रकार से गौर्मेंट और गुजरात में जब आप जाएंगे, जी एससबी का आप ओफिशल वेबसाइट देख सकते हैं, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया गया है, तो यहाँ पर देखिए, लेब टेक्निशन केमिकल ठीक है यहाँ पर फार्मा के केंडिडेट रहनेवाल है eligible lab technician biology group, यहाँ पर रहनेवाले फार्मा केंडिडेट eligible, साथ ही साथ यहाँ पर laboratory assistant chemical और laboratory assistant biology, यह दोनों जगह में क्या कुछ रहनेवाले हैं, फार्मा के केंडिडेट रहेंगे eligible, तो यह चार पोस्ट रहने वाली है, जरूर से इसे आप लोग चेक करेंगे, जिसके last rate क्या कुछ रहने वाली है, तो आप देख पाएंगे 15 नौ, ठीके 15 September रहने वाली, इसकी last rate इससे पहले आपको apply जरूर से करना है, और इसकी fees के हमने बात करी लिए है, general के लिए 500 रहेगी और category वालों के लिए 400 रहने वाली है किस प्रकार से apply करना है, तो यहाँ पर आप जाएंगे apply के section में, इस प्रकार से आप apply कर सकते हैं, detail भी दिया गया है, इसे आप क्लिक करके detail जान सकते हैं, तो यह सभी information GSSB की ओर से आई हुई, pharma candidates के लिए opportunity के लिए है, जहाँ पर lab assistant, lab technician की बहुत अच्छी opportunity देने वाली है total post की बात करेंगे, तो total 88 post आप देख सकते हैं, यहाँ पर दी गई है, जरूर से आपको apply यहाँ पर करना चाहिए, यदि आप गुजरात के हैं, तो बहुत ही आप सभी के लिए, बट आप गुजरात से बाहर के candidate हैं, तो आपके वाल जनरल category पर यहाँ पर apply कर पाएंगे, तो यह पूरी process यहाँ पर से एक बार check कर सकते हैं, इसका link भी दिया गया है description box में, और अपनी preparation को अच्छे से start कर दीजिए, क्योंकि बहुत अच्छी opportunities आपको देखने को मिल रही है, हर रोज फार्मा रिगार्डी मेकेंसी अपडेट के लिए subscribe कर लीजिए, जिडिसी फार फार्मा जॉब यूटूब चैनल और अपनी फार्मासिस्ट बनने की preparation को start करिए, जिडिसे classes आप डाउनलोड करके, यहाँ पर आपको daily basis पर free batches में आपको test provide की जाते हैं, जिसकी आप बार-बार practice करके अपनी perfection ला सकते हैं, तो मिलते हैं इसी प्रकार के next vacancy update के साथ, all the best! करेंगी हैं, जिसकी आपको test